सर्वेभ्यो नमो नमः। मम नाम डॉक्टर लुनेश कुमार वर्मा, व्याख्याता शासकीय उच्चतर माध्यमिक विद्यालय छछानपरी, जिला रायपुर मध्ये अहं पदस्थोऽस्मि। अद्य वयं पठामः दशम्यां कक्षायाः संस्कृत विषयम्। प्यारे बच्चों, आज हम जिस पाठ का अध्ययन करने जा रहे हैं उसका शीर्षक है अभ्यर्थना। अभ्यर्थना का तात्पर्य होता है प्रार्थना या मंगल कामना। इस पाठ में हम देव स्तुति भी देखेंगे, मंगल कामना भी देखेंगे और भारतीय संस्कृति का जो मूल तत्व है सर्वे भवन्तु सुखिनः, अर्थात संपूर्ण जगत के कल्याण की कामना, इन सारी चीज़ों को समेटे हुए हमारा यह जो पाठ है और उस पाठ का शीर्षक है वो है अभ्यर्थना। अभ्यर्थना यह जो शब्द बना है यह दो शब्दों से मिलकर बना है, अभिधन अर्थना। यहाँ यण स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। इसका तात्पर्य होता है प्रार्थना या मंगल कामना। जैसे भारतीय परंपरा की यह विशेषता रही है कि जब हम किसी कार्य को प्रारंभ करते हैं तो प्रार्थना से या मंगल कामना से या मंगलाचरण से किसी कार्य को प्रारंभ किया जाता है। उसी तरह से हम आज यह जो अध्ययन करने जा रहे हैं कक्षा दसवीं संस्कृत, तो इसका प्रारंभ, प्रारंभिक अंश आप देख पा रहे हैं पुस्तक में। प्रारंभिक अंश ही है अभ्यर्थना अर्थात मंगल कामना, मंगलाचरण। आइए हम इस पाठ के जो पहले श्लोक हैं उसको देखते हैं। प्यारे बच्चों, आइए अभ्यर्थना यह जो पाठांश है इसको हम एक बार सुनते हैं। ॐ सहनावतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। संगच्छध्वं संवदध्वं समवो मनांसि जानताम्। देवा भागं यथा पूर्वे संजानाना उपासते।
गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरः। गुरुर्साक्षात् परं ब्रह्म। तस्मै श्री गुरवे नमः। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामयाः। सर्वे भद्राणि पश्यन्तु। मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। भारत में गुरु शिष्य परंपरा आदिकाल से चली आ रही है और यह जो गुरु शिष्य की परंपरा है, यह परंपरा बनी रहे। गुरु और शिष्य साथ साथ चलने की बातें कहते हैं, साथ में विद्या अध्ययन की बात करते हैं, अपने पुरुषार्थ की बात करते हैं और विद्या के माध्यम से पराक्रमी बनने की बातें वे ये जो पहला श्लोक है इसमें कहते हैं। पहला श्लोक आप देख रहे हैं। ओम सहनावतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनौ अधीतमस्तु मा विद्विषावहै। यह पहला श्लोक है। यहाँ गुरु और शिष्य दोनों के संदर्भ में बातें कही गई हैं। ओम सहनावतु, हम दोनों, देखिए नाववतु कहते हैं, ये नौ धन अवतु से मिलकर बना है। नौ धन अवतु, यहाँ भी यण स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। सह का मतलब होता है साथ, हम दोनों साथ साथ, कौन दोनों साथ साथ? गुरु और शिष्य साथ साथ। अवतु, अवतु जो रूप आप देख रहे हैं ये जो है अव धातु से बना है और अव धातु जो है रक्षण अर्थ में प्रयुक्त किया जाता है। यहाँ लोट लकार का प्रयोग किया गया है। लोट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का यहाँ प्रयोग किया गया है, किसमें? अवतु शब्द में। तो ओम सहनावतु, हम दोनों की साथ साथ रक्षा हो। ईश्वर जो है हम दोनों की साथ साथ रक्षा करें, अर्थात हमारा गुरु और शिष्य का जो संबंध है यह संबंध जो है बना रहे, इसमें किसी प्रकार की विघ्न या बाधा न आए, ऐसे ईश्वर से प्रार्थना की गई है, मंगल कामना की गई है।
सह नौ भुनक्तु, और हम दोनों साथ साथ उपभोग करें। किसका उपभोग करें? हम दोनों साथ साथ विद्या का उपभोग करें। अर्थात हम दोनों जो है विद्या का उपभोग करते हुए अपना जो ज्ञान है इसको हम और इसमें वृद्धि करें। तो ओम सहनावतु सह नौ भुनक्तु, अर्थात हम दोनों का जो है विद्या से पोषण हो। जिस तरह से शरीर का पोषण आहार से होता है, उसी तरह से गुरु और शिष्य के जो संबंध की बात की जा रही है तो गुरु और शिष्य का संबंध जो है मस्तिष्क से संदर्भित है, बुद्धि से संबंधित है। अर्थात गुरु और शिष्य का पोषण हो तो पोषण कैसे हो? विद्या से पोषण हो। तो हम दोनों का विद्या से पोषण हो। सह वीर्यम करवावहै, और हम दोनों जो हैं उसी विद्या के माध्यम से वीर्यम, वीर्य मतलब पराक्रमी बने, अर्थात विद्या की प्राप्ति के लिए हम दोनों आपस में पुरुषार्थ करते हुए सामर्थ्यवान बने, ये बातें कही जा रही हैं। तो सह वीर्यम करवावहै, तो गुरु और शिष्य जो है विद्या के माध्यम से वीर्यवान पराक्रमी बनने की बातें यहाँ कहते हैं। अगला पद है तेजस्वी नौ अधीत मस्तु, और हम दोनों का जो अध्ययन है, ये जो विद्या का अध्ययन है, विद्या आदान प्रदान जो है, विद्या के माध्यम से विचार विमर्श जो है, वो कैसा हो? वो तेजस्वी हो, अर्थात तेज से युक्त हो, अर्थात हम समाज को दिशा देने में समर्थ बने। मां विद्विषावहै, और हम दोनों में कभी भी विद्वेष न हो, अनबन की स्थिति न हो, अर्थात गुरु का शिष्य पर कृपा बनी रहे और शिष्य भी गुरु का सदैव एक पिता की भांति आदर करता रहे। प्यारे बच्चों, यह जो श्लोक है इसमें आप देख रहे हैं कुछ संधि पद हैं, जैसे नाववतु नौ धन अवतु, इसी तरह से अधीतमस्तु अधीतम धन अस्तु, इसका प्रयोग किया गया। यहां आप देखते हैं तो यहां जो नौ का प्रयोग किया गया है, नाववतु में नौ का प्रयोग किया गया है, उसके अलावा सह नौ भुनक्तु कहते हैं। ये नौ कहां से आया है? नौ जो यह शब्द है, यह शब्द जो है मूल शब्द है इसका अस्मद। अस्मद मतलब होता है मैं। इसका जैसे कारक रचना आप जानते हैं, शब्द रूप जानते हैं, उसमें आप देखते हैं तो अस्मद का जब शब्द रूप चलता है, प्रथम व्यक्ति में रूप बनता है अहम आवाम वयम। इसके बाद फिर अगली पंक्ति में जैसे जाते हैं, द्वितीय विभक्ति में आते हैं, तब वहां आप देखते हैं प्रथमा विभक्ति अहम आवाम वयम, द्वितीय विभक्ति अहम आवाम वयम माम मा आवाम नौ अस्मान नः। तो नौ जो यह प्रयुक्त किया गया है, यह द्वितीय विभक्ति में प्रयुक्त होता है, चतुर्थी में भी प्रयुक्त होता है और षष्ठी विभक्ति में भी प्रयुक्त होता है। और नौ यह द्विवचन का है, अर्थात हम दोनों इस अर्थ में यह प्रयुक्त होता है। तो यहाँ नौ का अर्थ क्या हुआ? हम दोनों। हम दोनों कौन दोनों? गुरु और शिष्य, दोनों की बातें कही गई हैं। तो ओम सहनावतु, हे ईश्वर, हम दोनों गुरु शिष्य की रक्षा करो। सहनौ भुनक्तु, और हम दोनों का विद्या से भली भांति पोषण करो। सह वीर्यम करवावहै, और हम दोनों जो हैं विद्या अध्ययन करते हुए, पुरुषार्थ करते हुए पराक्रमी बने। तेजस्वी नौ अधीत मस्तु, और हम दोनों का जो अध्ययन है वो कैसा हो? वो तेज से युक्त हो। और मां विद्विषावहै, हम दोनों में कभी भी विद्वेष न हो, अर्थात हम दोनों का गुरु शिष्य का जो संबंध है वो संबंध सदैव बना रहे। अर्थात गुरु का कार्य क्या है? गुरु का कार्य है शिष्य को शिक्षा प्रदान करना, और शिष्य का कार्य है गुरु की सेवा करते हुए गुरु में निहित ज्ञान को प्राप्त करना। तो यह जो संबंध है वह हम दोनों में सदैव बना रहे, ऐसी कामना इस प्रथम श्लोक में किया गया है। अब आगे देखते हैं, अगला श्लोक है संगच्छध्वं संवदध्वं संगच्छध्वं संवदध्वं संवो मनांसि जानताम देवा भागं यथा पूर्वे संजानाना उपासते। यह जो श्लोक है वस्तुतः ऋग्वेद का एक मंत्र है। आप सभी जानते हैं जो वैदिक साहित्य कहा जाता है ये विश्व का प्राचीनतम साहित्य है। हम संस्कृत की बात करते हैं तो संस्कृत के भी दो रूप हैं, एक है लौकिक संस्कृत और एक है वैदिक संस्कृत। वैदिक संस्कृत और लौकिक संस्कृत में कुछ भिन्नताएं हैं। क्या भिन्नताएं हैं? कुछ ऐसे रूप हैं जिन जो रूप केवल हमें वैदिक संस्कृत में देखने को मिलता है, लौकिक संस्कृत में वे रूप देखने को नहीं मिलते हैं। आठवीं शताब्दी में जब महर्षि पाणिनि हुए थे और उनके द्वारा अष्टाध्यायी नामक संस्कृत का एक व्याकरणबद्ध परिनिष्ठित ग्रंथ जो लिखा गया, तब से वेदों में जो रूप प्रयुक्त होते थे उन रूपों पर बंधन लग गया। उन रूपों का प्रयोग फिर बाद के जो ग्रंथ लिखे गए उनमें देखने को नहीं मिलते हैं, तो वे ग्रंथ लौकिक ग्रंथ कहलाते हैं। तो महर्षि पाणिनि से पूर्व जो वेद लिखे गए थे ये जिस भाषा में लिखे गए हैं, वे वैदिक संस्कृत कहलाते हैं और पाणिनि के पश्चात जो साहित्य लिखे गए, वे लौकिक साहित्य कहते हैं। तो कुछ धातु संस्कृत में धातुओं का महत्वपूर्ण स्थान है। धातुओं में महर्षि पाणिनि ने दो व्यवस्थाएँ की हैं। कुछ धातुओं को उन्होंने परस्मैपदी कहा और कुछ धातुओं को उन्होंने आत्मनेपदी धातुएँ कहा। लेकिन फिर भी कुछ धातुएँ ऐसी थी जिनका प्रयोग परस्मय पद में भी किया जाता था और आत्मनेपद में भी किया जाता था। इसलिए उन धातुओं को उपाय उभयपदी नाम दिया गया और उनका प्रयोग आज भी परस्मय पद और आत्मनेपद दोनों में होता है। तो यहाँ यह जो श्लोक आया है, यह जो मंत्र आया है, इसमें आप देख रहे हैं पहला ही शब्द है संगच्छध्वम और द्वितीय शब्द है संवदध्वम। इसमें जो प्रयुक्त मूल धातु है वो है गम और वद। ये महर्षि पाणिनि के द्वारा जो अष्टाध्यायी ग्रंथ लिखा गया है उसमें इसको परस्मय पद की संज्ञा दी गई है। अर्थात अब पर, महर्षि पाणिनि के पश्चात जो ग्रंथ लिखे जा रहे हैं लौकिक संस्कृत, उसमें इसका रूप केवल और केवल परस्मय पद में देखने को मिलता है। लेकिन चूँकि यह जो श्लोक है यह वेद से लिया गया है, ऋग्वेद से लिया गया है और वैदिक संस्कृत में उन धातुओं का आत्मनेपद और परस्मय पद दोनों में प्रयोग होता था। इसलिए यहां जो आप प्रथम शब्द देख रहे हैं संगच्छध्वम और संवदध्वम, यहां आत्मनेपद, आत्मनेपदी प्रत्यय का प्रयोग किया गया है। सम धन गच्छध्वम, सम उपसर्ग है और गच्छध्वम यह रूप कैसे बना है? यह रूप बनता है गम धातु, इसका प्रयोग जो है आत्मनेपद में हुआ है और लोट लकार मध्यम पुरुष का यह रूप है। तो चलिए अब हम इसके अर्थ को देखते हैं। बहुवचन का रूप है। गच्छध्वम कैसे बनाइए? गम धातु आत्मनेपद में इसका प्रयोग हुआ है, लोट लकार मध्यम पुरुष बहुवचन का यह रूप है। इसी तरह से संवदध्वम, सम उपसर्ग है, वद धातु है, आत्मनेपद में इसका प्रयोग हुआ है, लोट लकार मध्यम पुरुष और बहुवचन का यह रूप है।
तो संगच्छध्वम संवदध्वम, तो यहाँ उपदेश दिया गया है। क्या उपदेश दिया गया है? कि हे मनुष्यों, संगच्छध्वम, तुम लोग साथ साथ मिलकर चलो। संवदध्वम, और साथ साथ मिलकर आपस में बातचीत करते हुए अपने समाज को, देश को आगे बढ़ाओ। तो संगच्छध्वम, तुम लोग साथ साथ मिलकर चलो और आपस में मिलकर बातें करो। समवो मनांसी जानताम, और तुम्हारे मन, देखिए वो शब्द का प्रयोग है सम वो, वो शब्द कैसे बनता है? वो शब्द बना है युष्मद से, तो इसका रूप बनता है त्वम युवाम यूयम त्वाम त्वा युवाम वाम युष्मान वह। तो वह जो रूप बनता है यह द्वितीय विभक्ति, चतुर्थी विभक्ति और षष्ठी विभक्ति बहुवचन में इसका रूप बनता है। तो यहाँ चूंकि वो और मनांसी दोनों के बीच में संधि हुई, इसलिए ये वह से क्या हो गया, वो हो गया। तो सम वो मनांसी जानताम, मनांसी जैसे कहते हैं, ये इसका मूल शब्द है मनस, पूर्णलिंग का यह रूप है, और प्रथम विभक्ति और द्वितीय विभक्ति में दोनों का चूंकि नपुंसक लिंग है, इसलिए प्रथम विभक्ति और द्वितीय विभक्ति में इसका रूप जो है एक जैसा चलता है। रूप बनता है मनः मनसी मनांसी। तो सम वो मनांसी जानताम, अर्थात तुम्हारे मन एक समान होकर ज्ञान प्राप्त करें, अर्थात मिलकर एक दूसरे से बात करते हुए ज्ञान प्राप्त करो, अर्थात अपने प्राप्त ज्ञान में भी वृद्धि करो, ये कहने का तात्पर्य है। देवाभागम यथा पूर्वे, जिस प्रकार से, यथा यह अव्यय पद है, इसका अर्थ होता है जैसे या जिस प्रकार से, यथा पूर्वे जिस प्रकार से, पूर्वे पहले, संजाना ना उपासते, संजानाना मतलब इसका मतलब होता है बुद्धिमान लोग, विद्वान लोग, सज्जन लोग। पूर्वे पहले, देवाभागम सेवनीय प्रभु को, अर्थात जिस प्रभु की हम सेवा करते हैं, आराधना करते हैं, तो सेवनीय प्रभु को संजानाना जानते हुए उपासते, उपासना करते आए हैं। तो हे मनुष्यों, जैसे तुम्हारे पूर्वज देवताओं को, सेवनी प्रभु को, आराध्य प्रभु की सेवा करते आए हैं, उपासना करते आए हैं, वैसे ही तुम भी उपासना करो, यह उपदेश दिया गया है। तो संगच्छध्वम संवदध्वम सम वो मनांसि जानताम देवाभागम यथा पूर्वे संजानाना उपासते। इसका अर्थ हुआ, हे मनुष्यों, तुम लोग एक साथ मिलकर चलो, आपस में मिलकर बातें करो, तुम्हारे मन एक समान होकर ज्ञान प्राप्त करें। जिस प्रकार बुद्धिमान लोग सेवनीय प्रभु को जानते हुए उपासना करते आए हैं, वैसे ही तुम लोग भी करो। तो यह ऋग्वेद का मंत्र है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला हमारा जो श्लोक है उसमें गुरु की महिमा का बखान किया गया है। अर्थात हम जब संसार में हैं तो हमको जितना भी जो भी ज्ञान प्राप्त हुआ है वह गुरु की कृपा से ही प्राप्त हुआ है। यदि आज हम ईश्वर को जानते हैं तो गुरु की कृपा से ही जानते हैं। इसीलिए गुरु को ब्रह्मा, विष्णु और महेश से बढ़कर बताया गया है। श्लोक है, गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुर् साक्षात परम ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। अर्थात गुरुर् ब्रह्मा, इस पद को पहले देखते हैं। गुरु धन ब्रह्मा इति गुरुर् ब्रह्मा, यहां विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ। गुरुर् विष्णु, यहां भी गुरु धन विष्णु, गुरु धन विष्णु इति गुरुर् विष्णु, यहां भी विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ है। कश्चित, कह धन चित, यहां भी विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ है। तो प्यारे बच्चों, गुरुर्देवो महेश्वरः, गुरुः धन देवः धन महेश्वरः, यहां पर गुरु धन देवः विसर्ग संधि, देवः धन महेश्वरः विसर्ग संधि। गुरुर साक्षात, गुरु धन साक्षात, यहां भी विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ है।
और तस्मई, तस्मई का मूल शब्द है तद, इसका मतलब होता है वह, और ये पुल्लिंग चतुर्थी भक्ति एक वचन का प्रयोग रूप है, इसलिए इसका अर्थ होता है उसके लिए। गुरुवे, गुरु शब्द चतुर्थी भक्ति एक वचन का यह रूप है। गुरुवे गुरुभ्याम गुरुभ्यः यह रूप बनता है। तो आइए अब यह जो श्लोक है इसका अर्थ देखते हैं। गुरुर् ब्रह्मा, गुरुर् ब्रह्मा अर्थात गुरु ही ब्रह्मा हैं, ब्रह्मा जी हैं। गुरुर् विष्णु और गुरु ही विष्णु जी हैं। गुरुर्देवो महेश्वर, गुरु ही साक्षात महेश्वर हैं। गुरु साक्षात परम ब्रह्म, गुरु जो है साक्षात परम ब्रह्म हैं। तस्मै श्री गुरुवे नमः, उस गुरु के लिए, कौन से गुरु के लिए? वो गुरु जो ब्रह्मा का रूप है, वो गुरु जो विष्णु का रूप है, वो गुरु जो महेश्वर का रूप है। अर्थात गुरु जो है कैसे हैं? ये साक्षात परम ब्रह्म हैं। तस्मै श्री गुरुवे नमः, ऐसे उस गुरु को मैं प्रणाम करता हूं, उसको मेरा बारंबार नमन है। यह भाव है इस श्लोक का। आगे जो श्लोक आ रहा है उसमें हम देखते हैं। श्लोक है सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामयाः। इस श्लोक में संपूर्ण संसार के जीव जगत संसार जो हैं इनके मंगल कामना की गई है। श्लोक है सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामयाः सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःख भाग भवेत्। संपूर्ण संसार के कल्याण की कामना इस श्लोक में की गई है। सर्वे मतलब सभी, भवन्तु भूधातु लोट लकार प्रथम पुरुष बहुवचन का यह रूप है। और सुखिनः सुखी हो, सर्वे संतु निरामया, सर्वे भवन्तु सुखिनः अर्थात संसार के सभी प्राणी कैसे हो? सुखी हों। सर्वे संतु निरामया और सभी निरोग हों, अर्थात कोई भी रोग का भागी न बने। सर्वे भद्राणि पश्यन्तु और सबका कल्याण हो। पश्यन्तु दृश्य धातु, दृश्य का पश्य रूप बनता है, यहां भी लोट लकार प्रथम पुरुष बहुवचन का रूप है यह पश्यन्तु। तो सभी का कल्याण हो। मां कश्चित दुख भाग भवेत, माँ, यह क्या है? यह एक अव्यय पद है और इसका अर्थ संस्कृत में निषेध अर्थ में होता है। निषेध अर्थात नहीं या मत, इस अर्थ को यह देता है। तो माँ कश्चित कश्चित कह धन चित, कह मतलब कोई भी चित। चित क्या है? यह एक अव्यय पद है। अनिश्चितकाली जो अव्यय होते हैं अनिश्चय काल को जब बताना होता है, तब इस अव्यय पद का प्रयोग किया जाता है। दुख भाग भवेत, दुख का भागी भवेत। भूधातु, विधिलिंग, प्रथम पुरुष, एक वचन का यह रूप है। और इसका तात्पर्य क्या है? कोई भी हो, अर्थात कोई भी होना चाहिए। क्या होना चाहिए? कोई भी दुख का भागी नहीं होना चाहिए, ये कह रहे हैं। तो सर्वे भवन्तु सुखिनः, अर्थात सभी सुखी हों। सर्वे सन्तु निरामया, और सभी जो हैं निरोगी हों। सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, और सबका कल्याण हो। माँ कश्चित दुख भाग भवेत, कोई भी दुख का भागी न हो। तो इस तरह से इस पाठ में जो चार श्लोक दिए हुए हैं, इन चारों श्लोकों में पहले श्लोक में जिस तरह से गुरु शिष्य की बातें कही गई हैं, दूसरे श्लोक में हमें उस ईश्वर के कल्याण की कामना की गई है, आराधना की बातें कही गई हैं, हमारी आस्था की बात कही गई है। तीसरे श्लोक में गुरु की महिमा का गान किया गया है, अर्थात गुरु की महिमा का बखान किया गया है। और चौथा श्लोक, इसमें संपूर्ण संसार के चराचर जो जगत है, इसके कल्याण की कामना की गई है। तो इस तरह से हमारा यह जो पाठ है, अभ्यर्थना, मंगल कामना, इसके माध्यम से हम संपूर्ण चराचर जगत के मंगल कामना करते हैं।